डिफेंस कोरिडर के अलीगड नौड की प्रगती का मैंने अवलोकन किया अलीगड में ही डिफेंस मैनुफेक्टरिंग से जुड़ी देड़ दर्जन से अधिक कम्पनिया शेंकडो करोड रुप्य की दिवे से हजारो नए रोजगार यहां बनाने वाली है अलीगड नोडवे, छोटे हथियार, आयूद, ड्रोन, एरो स्पेस, मेटल कम्पोनेंट्स, एंट्री ड्रोन सिस्टिम, डिफेंस पैकेजिंग, ऐसे उत्पात बन सके, इसके लिए नए उद्योग लगाए जा रहे हैं। ये बदलाव, अलीगड और आज पास के छेत्र को एक नई पहचान देगा। साथ्यों, अभी तक लोग अपने घर की या अपने दुकान की सुरक्षा के लिए अलीगड के भरो से रहते थे। पता है ना, क्योंकि अलीगड का ताला अगर लगा होता था, तो लोग निस्चिंत हो जाते थे। और मुझे आज बच्पन की एक बात करने का मन कर रहा है। करीब 55-60 साल पुरानी बात है, हम बच्चे थे, तो अलीगड से ये ताले के जो सेल्स्पन होते थे। एक मुस्लिम महरबान थे, वो हर तीन महने हमारे गाउं आते थे। अभी भी मुझे आद है, वो काली जाकिट पहनते थे। और सेल्स्पन के नाते दुकानों में अपना ताला रखके जाते थे और तीन महने के बाद आकर के पैसे ले जाते थे। गाउं के अगल वगल के गाउं में भी वैपारियों के पास जाते थे, उनको भी ताले देते थे। और मेरे पिताजी से उनकी बड़ी अच्छी दोस्ती थी। और वो आते थे तो चार-छे दिन हमारे गाउं में रुकते थे। और दिन भर जो पैसे वो वसूल करके ले आते थे, तो मेरे पिताजी के पास छोड़ देते थे। और मेरे पिताजी उनके पैसों को समालते थे, और चार-छे दिन के बाद जब वो मेरा गाउं छोड़ करके जाते थे, तो मेरे पिताजी से वो सारे पैसे ले करके फिर वो अपना ट्रेन से निकल जाते थे। और हमने बच्चपन में दो शेहरों उत्तर प्रदेश के बड़े परिचित रहें, एक सितापूर और दूसरा अलीगड़। हमारे गाउं में अगर किसी को आँख की पिमारी में ट्रिक्पेंट करनी है, तो हर कोई कहता था सितापूर जाओ, हम जाना समझते नहीं थे, लेकिन सितापूर सब के सुनते थे, और दूसरा इस महासाय के कारण अलीगड़ बार बार सुनते थे, लेकिन साथियों, अब अ अतलक जो अलीगड़ ताले के जरिये गरों की तुकानों की रख्षा करता था, वो 21 स्थदी में ये मेरा अलीगड़ हिंदुस्तान की सीमाओं की रख्षा करने का काम करेगा। कि योजना के तहट, यूपी सरकार ने अलीगड़ के तालों और हार्ड़वेर को एक नई पहचान दिलाने का काम किया है। इससे युवाओं के लिए, MSME के लिए नए तैयार हो रहे हैं। अब Defense Industry के जरिये भी यहां के मौजुदा उद्वियों को, MSME को विशेश लाब होगा। और नए MSME के लिए प्रोचाहन भी प्राप्त होगा।